हे दोस्तों, welcome to our channel Stock Market India. आप अगर चैनल में नया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना फॉर द जेन्युइन इन्फॉर्मेशन. और आपको कोई क्वेरीज है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो दोस्तों आज है ट्वेंटी सेकेंड ऑफ अक्टूबर और आज HDFC group का एक अनदर कंपनी HDFC AMC का क्वार्टर टू यानी सितंबर क्वार्टर का रिजल्ट आ चुका है दोस्तों, और रिजल्ट ऑलमोस्ट ठीक ठाक ही लग रहा है मुझे। तो दोस्तों इस वीडियो में हम पूरा रिजल्ट को बारीकी से चर्चा करेंगे और HDFC AMC में आगे का क्या रणनीति होगा ये भी डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को पूरा अंत तक देखना ताकि आपको अच्छे से समझ आए। तो दोस्तों सबसे पहले मैं यहाँ पे रिजल्ट के ऊपर आ चुका हूँ। लगभग साढ़े चार से पाँच बजे के करीब ये रिजल्ट अपलोड किया था BSE के वेबसाइट के ऊपर। यहाँ पे जितने भी नंबर्स हैं दोस्तों ये सब करोड़ पे है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं ये करंट रिजल्ट है यानी सितंबर 2020 का रिजल्ट, ये लास्ट क्वार्टर यानी जून 2020 का रिजल्ट है और ये लास्ट ईयर सितंबर 2019 का रिजल्ट है। ये तीनों रिजल्ट हम यहाँ पे कंपेयर करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे पहले टोटल इनकम, कंपनी का कितना इनकम हुआ है इस क्वार्टर में। जो इनकम निकल के आ रहा है पाँच सौ उनसत्तर करोड़ रुपए, जो लास्ट क्वार्टर 2020 यानी जून क्वार्टर में इनकम था चार सौ इक्यानबे करोड़ रुपए, यानी क्वार्टर टू क्वार्टर यहाँ पे ज़बरदस्त जंप दिखने को मिल रहा है। तो अब सितंबर 2019 में जो इनकम था पाँच सौ उनपचास रुपये यानी 549, तो यहाँ पे ईयर टू ईयर भी इनकम थोड़ा सा यहाँ पे इंक्रीज होते हुए नज़र आ रहा है। अब बात आते हैं टोटल एक्सपेंसेस यानी कंपनी का कितना खर्चा हुआ है। इस क्वार्टर में सितंबर 2020 में खर्चा हुआ है टोटल एक्सपेंसेस 107 करोड़ रुपए के आसपास, और लास्ट क्वार्टर जून 2020 में टोटल एक्सपेंस आया था 110 करोड़ रुपए, और लास्ट ईयर सितंबर क्वार्टर में थोड़ा यहाँ पे बढ़ा था लास्ट ईयर सितंबर 2019 में 121 करोड़ रुपए, यानी यहाँ पे आप बोले तो ईयर टू ईयर एक्सपेंसेस यानी खर्चा थोड़ा कम हुआ है कंपनी का। अब सीधा मैं नीचे चला जाऊंगा, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स यानी नेट प्रॉफिट, कंपनी ने कितना प्रॉफिट जनरेट किया जो सबसे मेन है कंपनी के लिए। इस क्वार्टर यानी सितंबर क्वार्टर 2020 में नेट प्रॉफिट आया 338 करोड़ रुपए, जो लास्ट क्वार्टर जून क्वार्टर 2020 में आया था प्रॉफिट 302 करोड़ रुपए, यानी यहाँ पे क्वार्टर टू क्वार्टर ज़बरदस्त जंप देखने को मिल रहा है। अब बात आता है कि लास्ट ईयर सितंबर 2019 में टोटल नेट प्रॉफिट आया था तीन सौ अड़सठ करोड़ रुपए, यानी यहाँ पे ईयर टू ईयर थोड़ा सा गिरावट नज़र आ रहा है, बट यहाँ पे क्वार्टर टू क्वार्टर ऑलमोस्ट 12% की जंप नज़र आ रहा है। तो यहाँ पे मुझे ये रिजल्ट ठीक ठाक लग रहा है, ना ही बहुत अच्छा रिजल्ट हुआ है ना ही बहुत बुरा रिजल्ट हुआ है, रिजल्ट ठीक ठाक है, बुरा नहीं हुआ, ठीक ठाक मान के चल सकते हैं।
तो दोस्तों अब सीधा आज के कारोबार के ऊपर चलेंगे कि HDFC AMC का आज कैसा कारोबार हुआ है। यहाँ पे मैं थोड़ा जूम कर लूँगा, देख सकते हैं दोस्तों आज ओपन हुआ था दो हज़ार तीन सौ बयालीस रुपये पे, हाई टच किया दो हज़ार तीन सौ बासठ रुपये पे, 20 पॉइंट ऊपर आके हाई टच किया और लो काफ़ी नीचे आके टच किया दो हज़ार तीन सौ बारह रुपये पे। और जो लास्ट ट्रेडेड प्राइस निकल के आ रहा है दो हज़ार तीन सौ इकसठ, लगभग एक परसेंट की जंप। और जो लास्ट एडजस्टेड क्लोजिंग प्राइस है दो हज़ार तीन सौ सत्तावन। तो आज की डेट में ठीक ठाक ही यहाँ पे ट्रेडिंग हुआ है। इसका ट्रेडिंग का परसेंटेज भी देख लेंगे दोस्तों, आप देख सकते हैं टोटल जो क्वांटिटी ट्रेड हुआ है एक लाख इक्कीस हज़ार आठ सौ इक्यासी शेयर, उसमें जो डिलीवरी उठाया गया लगभग यहाँ पे साठ हज़ार शेयर के, यानी वॉल्यूम ठीक ठाक है। परसेंटेज ऑफ डिलीवरी 49% के आसपास, तो यहाँ पे परसेंटेज ऑफ डिलीवरी भी ठीक ठाक नज़र आ रहा है। तो कंपनी गजब का है दोस्तों, कंपनी एसेट मैनेजमेंट कंपनी है, म्यूचुअल फंड का कंपनी है। जैसे कि आपको पता है कि इंडिया में अभी दिन प्रतिदिन यहाँ पे इंडिया का जो लोग इन्वेस्ट के ऊपर बहुत ध्यान दे रहे हैं, बार बार टीवी में ऐड आता है कि म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करने के लिए। तो HDFC AMC type का जो एक लीडिंग म्यूचुअल फंड कंपनी है इंडिया का, ये कभी बंद नहीं हो सकता दोस्तों। ये थोड़ा बहुत गिरावट होगा अभी, जैसे ही कुछ दिन पहले सेबी का जो नया मल्टी कैप शेयर के ऊपर जो रूल्स बनाया था उसके चलते ये सब म्यूचुअल फंड्स कंपनी में गिरावट दिखाई दिया, बट लॉन्ग टर्म में, एट द लॉन्ग टर्म आप बहुत प्रॉफिट में रहोगे दोस्तों। इसका ऑल टाइम हाई आप देख सकते हैं लगभग 4000 के करीब, 3844 नवंबर में टच किया था, बट उसके बाद इसमें ओ एफ एस आया था 3200 की लेवल पे और उसके बाद वहाँ पे बहुत बड़ा गिरावट आया और फिर वहाँ से रिकवरी करते करते फिर से ये कोरोना वायरस के टाइम पे चलते यहाँ पे आप देख सकते हैं मार्च ट्वेंटी फिफ्थ में लगभग 2000 के नीचे शेयर आ गया था। तो इसको अभी टाइम देना पड़ेगा दोस्तों। आप अगर हायर लेवल पे खरीद के बैठे हो तो आपको पेशेंसली होल्ड करना पड़ेगा। आप पाँच साल दस साल होल्ड करके ही देखिए ना दोस्तों, बहुत बढ़िया कंपनी है, इंडिया का one of the best mutual fund company HDFC AMC, और इसका मार्केट कैप भी अच्छा है, बहुत बड़ा कंपनी है दोस्तों, जैसे कि आपको पता है। तो इसमें अगर आप फ्रेश बाइंग करना चाहते हैं, मैं यहाँ पे बोल दूंगा कि जो लोग फ्रेश बाइंग करना चाहते हैं, यहाँ पे मैं रिकमेंड करूँगा कि फ्रेश बाइंग करिए, बट नॉट शॉर्ट टर्म दोस्तों। शॉर्ट टर्म के लिए बिल्कुल नहीं, क्योंकि एक फाइनेंस सेक्टर का कंपनी और फाइनेंस सेक्टर का कंपनी में कुछ भी हो सकता है, क्योंकि अभी लोन मॉरेटोरियम का जो सुप्रीम कोर्ट का राय आएगा, ये कभी-कभी ये सेबी न्यू रूल्स बना देता है, तो इसके चलते फाइनेंस सेक्टर या ये सब म्यूचुअल फंड कंपनी में थोड़ा दिक्कत हो सकता है, but at the end long time पाँच साल दस साल में आप प्रॉफिट में ही रहोगे, इतना मैं गारंटी के साथ बोल सकता हूँ। तो अगर आपको फ्रेश बाइंग करनी है तो आप लॉन्ग टर्म के लिए कीजिए, शॉर्ट टर्म के लिए नहीं कि चार महीना छः महीना एक साल ऐसे नहीं, लॉन्ग टर्म के लिए मिनिमम पाँच साल छः साल दस साल आप होल्ड करके ही देखिए दोस्तों, आप अच्छा खासा प्रॉफिट में रहोगे। तो दोस्तों ये था आज का HDFC AMC का जो क्वार्टर टू का रिजल्ट और आगे का रणनीति आपके साथ डिस्कस किया।
Result ऑलमोस्ट ठीक ठाक ही आया, बहुत अच्छा भी नहीं है, ख़राब तो नहीं है, ठीक ठाक ही है, फ्लैट है रिजल्ट। तो दोस्तों वीडियो को यहीं पे वाइंड अप करूंगा। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड वीडियो को एक लाइक करके इनकरेज करना। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।